Good morning, Assalamu alaikum. How are you all? I hope everyone is fine and enjoying good health. प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपकी ईद बहुत अच्छी गुजरी होगी और आपने खूब मज़ा भी किया होगा। चलिए आइए फिर आज देखते हैं हम क्या नया सीखने वाले हैं। This video is for class one, subject computer, week number six, tutorial number one. And the topic is introduction of structure and function of mouse. प्यारे बच्चों, स्ट्रक्चर कहते हैं किसी भी चीज़ की बॉडी या शेप और फंक्शन कहते हैं किसी भी चीज़ का काम। तो आज हम Mouse के स्ट्रक्चर और फंक्शन के बारे में पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, ये देखें ये क्या है? जी बिल्कुल, ये आपकी कंप्यूटर लैब है और ये कंप्यूटर के मुख्तलिफ हिस्से हैं जिनके बारे में आप पिछले ट्यूटोरियल्स में पढ़ चुके हैं। आइए हम देखते हैं कि कंप्यूटर के कौन-कौन से हिस्से हैं। मॉनिटर, सीपीयू, कीबोर्ड और Mouse. तो प्यारे बच्चों, आज हम Mouse के बारे में बहुत कुछ जानेंगे। आइए अब हम Mouse का स्ट्रक्चर देखते हैं, इसकी शक्ल और हिस्सों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसे Mouse क्यों कहते हैं। तो बच्चों, इसे Mouse इसलिए कहते हैं क्योंकि ये Mouse की तरह छोटा होता है और इसकी तार चूहे की दुम की तरह लंबी होती है। और हम इस Mouse को सीपीयू के साथ वायर की मदद से अटैच करते हैं। बच्चों, Mouse के दो बटन होते हैं, right button and left button, और इन दोनों बटनों के दरमियान में एक व्हील होता है जिसे हम स्क्रॉल व्हील कहते हैं। बटन के प्रेस करने को क्लिक कहते हैं, जैसे कि left click, right click. Dear students, Mouse एक ऐसी मशीन है जिसकी मदद से हम कंप्यूटर पर मुख्तलिफ काम करते हैं। आइए देखते हैं Mouse का फंक्शन क्या है, ये काम कैसे करता है, यानी हमारे किस तरह काम आता है। जब हम Mouse को मूव करते हैं तो स्क्रीन पर एक एरो नज़र आता है। उस एरो की मदद से हम किसी भी चीज़ को सिलेक्ट कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, जो स्क्रीन पर आपको एरो नज़र आता है उसे कर्सर कहते हैं। जब हम Mouse के किसी भी बटन को प्रेस करते हैं तो हम स्क्रीन पर कर्सर को ही देखते हुए काम करते हैं। स्टूडेंट्स, सबसे पहले लेफ्ट क्लिक के बारे में जानते हैं। जब भी हमें कोई चीज़ सेलेक्ट करनी हो यानी कि चूज़ करनी हो तो हमने कर्सर को वहाँ ले जाकर लेफ्ट क्लिक, जैसा कि लेफ्ट बटन को प्रेस करना है यानी दबाना है, तो इस तरह वो चीज़ सिलेक्ट हो जाएगी।
Right click. Right click करने से एक बार ओपन हो जाता है जिसके ऊपर कुछ हदायत यानी इंस्ट्रक्शंस होती हैं। तो हमें जो भी चीज़ चाहिए होती है हम उसको क्लिक कर लेते हैं। और दोनों बटनों के दरमियान एक व्हील होता है, जैसा कि टीचर ने आपको बताया उसे स्क्रॉल व्हील कहते हैं, यानी ऊपर और नीचे मूव करना। तो बच्चों, जब भी हमें मॉनिटर पर पेज ऊपर या नीचे करना होता है तो हम स्क्रॉल व्हील को इस्तेमाल करते हैं। प्यारे बच्चों, पेज वो होता है जो हमें मॉनिटर की स्क्रीन पर नज़र आ रहा होता है। स्क्रॉल व्हील की मदद से हम पेज को ऊपर और नीचे आसानी से कर सकते हैं। आइए अब एक अच्छी सी एक्टिविटी करते हैं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। हम Mouse को लेबल करते हैं। व्हील को कहते हैं स्क्रॉल व्हील। और इस बटन को हम क्या कहेंगे? राइट बटन और left button. Yes, right button and this is left button. Task of the day. How many buttons does the mouse have? Tell your teacher through a voice note. आपने वॉइस नोट के थ्रू अपनी टीचर को बताना है कि एक Mouse के कितने बटन्स होते हैं। Good luck. Now it's wrap up time. We have learned structure and function of mouse and done an activity. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thank you. अल्लाह हाफिज़।